Hello everyone, welcome to my channel. So इस मंथली ज़ोडिएक रीडिंग में हम Taurus यानी कि vrishabh राशि वाले लोगों के लिए देखेंगे कि उनका ये जो मंथ है वो कैसा रहेगा, कौन-कौन सी एनर्जीज आपके सराउंडिंग में रहेंगी, साथ में जो भी एडवाइस होगी आप लोग के लिए मैं वो भी आपको देने की कोशिश करूँगी। तो शफल कर लेते हैं कार्ड्स। Taurus, vrishabh rashi, Wheel of Fortune, <clears throat> the Star, okay, Nine of Wands. बहुत बड़ा चेंज आने वाला है इस मंथ आप लोग की लाइफ में। मैं देख रही हूँ बहुत सारी चीज़ें बदल रही हैं। ये व्हील ऑफ फॉर्च्यून है ना, जैसे एनर्जी शिफ्ट हो रही है आप लोग की लाइफ में, आपका सोचने का तरीका चेंज हो रहा है, आपके बात करने का तरीका चेंज हो रहा है, आपके थॉट्स चेंज हो रहे हैं ना। हो सकता है कि आप आपने tarot reading वगैरह देखना स्टार्ट करा हो, हो सकता है कि आप लोगों ने हीलिंग वगैरह के बारे में जानना स्टार्ट करा हो। सो मैं ऐसा देख रही हूँ कि आपके अंदर जो डर थे या फिर जो आपके अंदर किसी भी चीज़ को लेके कुछ कमी थी, कमी से मेरा मतलब है कि डर थे या फिर अटैचमेंट थे, आप इमोशनल हो, आप सेंसिटिव हो। सो मैं ऐसे देख रही हूँ कि इस मंथ आप लोग काफ़ी सारी चीज़ों को हील करने वाले हो। साथ में मैं ये भी देख रही हूँ कि हो सकता है कि आप में से बहुत सारे लोग हो सकते हैं जैसे tarot card reading ही देखना मतलब इंटरेस्टेड हो सीखने में, या फिर ना अकल्ट से रिलेटेड कोई भी चीज़ हो, कोई भी हीलिंग टेक कुछ भी हो, आप लोग वो सीखना चाहते हो। जैसे एक कहते हैं ना जिज्ञासु वाला नेचर, हाँ, तो बहुत ज़्यादा क्यूरियस हो काफ़ी सारी चीज़ों को लेके, काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में डीपली जानना चाहते हो कि ऐसा है तो ऐसा है कि यू नो एनर्जी के फील्ड में, एनर्जी से रिलेटेड मैं यहाँ पे देख रही हूँ कि काफ़ी सारी चीज़ें आप जैसे सीख रहे हो। ये मंथ जैसे ऐसा होगा कि आपकी लाइफ चेंज कर देगा। गाइस बहुत ज़्यादा बड़ी बात नहीं कर रही हूँ कि आप लोग यू नो, लेकिन यहाँ पे ऐसा है कि ये मंथ सच में ऐसा है कि आपके सोचने का तरीका चेंज कर देगा, आपकी लाइफ चेंज कर देगा। यू नो मुझे यहाँ पे ऐसा लगता है कि इस मंथ आप लोग कोई एक ऐसा डिसीज़न लेने वाले हो जो आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहेगा। जैसे इस मंथ आपकी आप जो बनना चाहते हो या फिर मैं कहूँ आपकी लाइफ में जो आप हासिल करना चाहते हो उसकी नींव रखी जाएगी। हाँ, और हीलिंग, यहाँ पे बहुत सारे लोग खुद को हील करने वाले हैं, ये तो मैं क्लियरली यहाँ पे देख रही हूँ। कुछ और कार्ड्स निकाल लेते हैं आपके लिए और फिर मैं डिटेल में बताती हूँ आपको।
The chariot, मैंने कहा ना, नाइन ऑफ पेंटिकल्स। हम्म, बहुत अच्छी एनर्जीज हैं आप लोगों की। मैंने कहा ना यहाँ पे हीलिंग है, यहाँ पे बहुत सारी हीलिंग है। यहाँ पे है कि आपने ना जैसे आपके अंदर जो यहाँ पे है दी लवर्स का कार्ड, ओके, सो यहाँ पे जो एनर्जीज़ हैं वो ऐसी हैं जैसे आपके अंदर ना कुछ चीज़ों को लेके बहुत ज़्यादा डर था। जैसे आपको पता है कि आपकी शेडो साइड क्या है, कि आपको गुस्सा जल्दी आ जाता है, you know आप नेगेटिव जल्दी हो जाते हो। आपने उन चीज़ों को एक्सेप्ट कर लिया है कि जो भी आपके अंदर नेगेटिव है, या फिर मैं कहूँ नेगेटिव नहीं कहूँगी, मैं जस्ट ऐसे कहूँगी कि जो कुछ भी थोड़ा सा ना जिन चीज़ों की वजह से आप परेशान हो जाते हो जल्दी, उन चीज़ों को आप हील कर रहे हो। हाँ, यहाँ पे हो सकता है कि कुछ ल-, कोई रिलेशनशिप ऐसा हो जिसकी वजह से आपका दिल टूटा हो, किसी रिलेशनशिप में जैसे आपको या तो चीट मिला हो या फिर जैसे आपकी एक्सपेक्टेशंस हर्ट हुई हों, आप बहुत ज़्यादा हर्ट हुए हों, आपने बहुत टाइम तक किसी पर्सन का वेट करा, उनका इंतज़ार किया, आपने सब कुछ किया, जैसे किसी ने जो कुछ कहा आपने वो सब कुछ किया, लेकिन जैसे कुछ भी नहीं हो पाया, आपके जो एफ़र्ट्स थे वो काम नहीं कर पाए। यहाँ पे मैं ऐसे देख रही हूँ आपने बहुत ज़्यादा जैसे किसी को कन्विंस करने की कोशिश करी। सो, इस मंथ मैं देख रही हूँ कि आपने अब सोच लिया है कि आपको खुद को हील करना है, you know आपको और ज़्यादा किसी के लिए नहीं रोना, आपको और ज़्यादा किसी के लिए परेशान नहीं होना, खुद को सेटल करना है। और एक ऐसी एनर्जी होती है ना कि अब मुझे पैसा कमाना है, बहुत सारा मुझे पैसा कमाना है, मुझे खुद को प्रूव करना है। किसी ने हो सकता है कि जैसे आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट हर्ट करी हो, आपको कुछ ऐसे वर्ड्स बोले हों कि आप अंदर से बहुत ज़्यादा दुखी हुए हों। हाँ, सो इस मंथ मैं देख रही हूँ कि आप तो एक तो खुद को हील करने वाले हो, दूसरी चीज़ अपने आप को फाइनेंशियली स्टेबल कराने पे आप लोग काम करने वाले हो, और तीसरी चीज़ यहाँ पे दी चैरियट का कार्ड है जो मुझे बता रहा है कि एक बिल्कुल ही जैसे एक न्यू स्टार्ट आप लोग की लाइफ में है इस मंथ से, एक नई जर्नी आप लोग की स्टार्ट है इस मंथ से। हाँ, काफ़ी कुछ न्यू स्टार्ट है, जैसे न्यू बिगनिंग है कम्प्लीटली। और आपकी हेल्थ की बात करूँ तो आपकी हेल्थ यहाँ पे अच्छी है, मुझे कोई भी यहाँ पे इश्यूज़ नज़र नहीं आ रहे हैं। एंड इनफैक्ट आप लोग काफ़ी सारी हीलिंग कर रहे हो आपकी, और ये जो आप हीलिंग कर रहे हो ना, ये ओवरऑल आपकी पर्सनैलिटी, आपकी पर्सनैलिटी में, आपके फाइनेंसेस में, आपके कैरियर में, आपकी लव लाइफ में, हर तरीके से आपको हील करने वाली है। बहुत अच्छी एनर्जीज़ हैं गाइस, डिमोटिवेट नहीं होना है, परेशान नहीं होना है। मैं हमेशा कहती हूँ, मैं हमेशा समझाती हूँ कि Meditation करो, खुद को हील करो, खुद पर खुद सारी चीज़ें समझ में आने लग जाती हैं। एंड कभी-कभी क्या होता है ना कि हम बहुत ज़्यादा प्रेयर्स करते हैं, ऐसा मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है कि हम बहुत ज़्यादा प्रेयर्स करते हैं, हमने किसी पर्सन को मांगा कि भगवान जी प्लीज़ ये पर्सन के साथ हमारी शादी हो जाए, you know कुछ भी इस टाइप की चीज़ें हैं।
हाँ, लेकिन अगर वो पर्सन हमें नहीं मिलते तो कहीं ना कहीं वो हमारे लिए ही अच्छा होता है, क्योंकि हम अपना फ्यूचर तो नहीं जानते हैं ना कि इन फ्यूचर हमारे साथ क्या होने वाला है, क्या नहीं होने वाला है। लेकिन अगर बहुत ज़्यादा प्रेयर्स के बाद भी अगर आपको कोई चीज़ नहीं मिले ना, तो ये सोचना चाहिए उस टाइम पे कि कुछ ना कुछ रीज़न ही होगा, या तो आपको उससे बेटर मिलना होगा, ठीक है, या फिर से आप जिस भी चीज़ को मांग रहे हो वो आपके लिए सही नहीं होगी। लेकिन अगर आप खुद को डिवाइन से, मैं कहूँ, आप बहुत ज़्यादा उन पे ट्रस्ट करते हो, भरोसा करते हो, तो आपको वो करना चाहिए, ठीक है। मैं यहाँ से कुछ और कार्ड्स ले लेती हूँ। Taurus, vrishabh rashi, ओके, सो यहाँ पे जर्नी, दी चैरियट का ही यहाँ पे कार्ड है और मुझे बता रहा है कि जैसे बिल्कुल ही न्यू जर्नी आप लोग की लाइफ में स्टार्ट होने वाली है, एक बिल्कुल ही नए रास्ते पे आप लोग चलने वाले हो। और ये जो रास्ता है ना, यहाँ पे कैसे लाइट पड़ रही है, तो जैसे डिवाइन आपको खुद गाइड कर रही है इस रास्ते पे चलने के लिए। हाँ, सो यहाँ पे आप कम्प्लीटली चेंज होने वाले हो, बिल्कुल ही डिफरेंट पर्सनैलिटी, डिफरेंट पर्सन आप लोग होने वाले हो। और जो भी आप, आई थिंक आप लोग जब इस रीडिंग को देख रहे होंगे तो आपने खुद ही सोच, तब तक आपने सोच लिया होगा कि आपको किस रास्ते पे जाना है। सो जस्ट यहाँ पे स्टेप लेने की देरी है। यहाँ पे डोर टू वैल्यू का कार्ड है, नाइन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी के साथ मैच हो रहा है और ये बता रहा है कि यहाँ से जैसे आपके फाइनेंशियली अगर कुछ ब्लॉकेजेस चल रहे थे आपकी लाइफ में या फिर आपकी सिचुएशन ठीक नहीं चल रही थी, तो यहाँ से वो चीज़ें सही हो रही हैं। हम्म, एक जस्ट मैसेज मुझे यहाँ पे मिला है कि आ, आपको गाइड किया जा रहा है, लेकिन स्टिल I am feeling कि आपको थोड़ी सी ना गाइडेंस की नीड है एग्जैक्टली कि आपको क्या करना है। तो जस्ट आप जिन पे भी ट्रस्ट करते हो, आपको लगता हो, तो एक बार ना प्रॉपर जैसे गाइडेंस आपको लेने की नीड है गाइड। हम्म, पेशेंस, तो यहाँ पे आपसे कहा जा रहा है, देखो आपने हीलिंग चूज़ करी है, लेकिन हीलिंग का क्या रहता है ना कि एकदम से नहीं होती है। हीलिंग में टाइम लगता है, हीलिंग में वक्त लगता है, स्लो प्रोसेस रहती है काफ़ी। तो ना ऐसे नहीं करना है कि आप इम्पेशेंट हो जाओ कि मैं कर रही हूँ इतने टाइम से, मैं कर रहा हूँ इतने टाइम से, लेकिन कुछ भी नहीं हो रहा है। पेशेंस आपको रखना है, धैर्य रखना है, धीरे धीरे चीज़ें होंगी, धीरे धीरे हीलिंग होगी। ओके, सो यहाँ से और देख लेते हैं आप लोगों के लिए क्या मैसेज है। Taurus, vrishabh rashi, Your dreams need a practical plan. तो यहाँ पे आपसे कहा जा रहा है कि आपके जो भी सपने हैं, मैंने कहा ना कि आपको गाइडेंस की ज़रूरत है। You know आपने ये तो सोच लिया, जैसे कि फॉर एग्जांपल आपने सोच लिया कि आपको आईएएस ऑफिसर बनना है, लेकिन आपको ये नहीं पता कि उसके लिए क्या स्टडी करनी है, उसके लिए क्या आपको पढ़ाई करने की ज़रूरत है, कहाँ से पढ़ाई करने की ज़रूरत है। तो आपसे बस ये कहा जा रहा है कि आपके पास ना प्रैक्टिकल प्लान होना चाहिए आपके ड्रीम्स के लिए। ओके, सो एक और कार्ड ले लेती हूँ मैं यहाँ से। <clears throat> Taurus vrishabh rashi, एडजस्टमेंट्स आर रिक्वायर्ड। तो यहाँ पे आपसे कहा जा रहा है कि हो सकता है कुछ एडजस्टमेंट्स आपको करने पड़े इस मंथ, कुछ एडजस्टमेंट्स आपसे मांगे जा रहे हों, आपकी फैमिली आपसे कह रही हो। हाँ, तो यहाँ पे लड़ाई झगड़ा नहीं करना है, यहाँ पे परेशान नहीं होना है। और एक होता है ना जैसे बीच का सोल्यूशन निकालना, हो सकता है कि आपसे भी काफ़ी सारे लोगों की एक्सपेक्टेशन जुड़ी हों, आपके फ्रेंड्स हो सकते हैं, आपके फैमिली मेम्बर्स हो सकते हैं, सो उनको भी उनके पॉइंट ऑफ व्यू से समझना है, ठीक है। सो इस रीडिंग के लिए इतना ही। मुझे ज़रूर बताइएगा आप लोग को ये कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा। मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए बाय।